नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Exam Master में। आज हम संस्कृत व्याकरण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि हमारा अगला वीडियो जब कभी आए तो आप सबको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है संस्कृत व्याकरण का कि व्याकरण किसे कहते हैं? तो दोस्तों, इसका जवाब है व्याकरण वह शास्त्र है जिससे शब्दों की शुद्धि होती है। तो ऐसे शास्त्र जो हमें शब्दों की शुद्धि का ज्ञान कराता है वह व्याकरण कहलाता है। उत्तर आपके सामने है, आप इसे नोट भी कर सकते हैं दोस्तों। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, अष्टाध्यायी किसको कहते हैं? तो दोस्तों, इसका जवाब है आठ अध्यायों के शास्त्र को अष्टाध्यायी कहते हैं। अष्टाध्यायी वह ग्रंथ है जिसमें आठ अध्याय हैं, आठ अध्यायों का संकलन है। ऐसे शास्त्र को अष्टाध्यायी कहा गया है संस्कृत व्याकरण में। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, संस्कृत भाषा का व्याकरण कौन सा है? तो इसका जवाब है संस्कृत भाषा का सर्वश्रेष्ठ व्याकरण अष्टाध्यायी और महाभाष्य हैं। ध्यान दीजिएगा, ये दोनों नाम बहुत ज़रूरी हैं, अष्टाध्यायी और महाभाष्य। इनसे हमें संस्कृत व्याकरण की जानकारी मिलती है। अगला प्रश्न है, सूत्र किनको बोलते हैं या सूत्र किन्हें कहा जाता है? तो दोस्तों, व्याकरण के संक्षिप्त नियमों को सूत्र कहते हैं या सूत्र कहा जाता है। सूत्र व्याकरण के संक्षिप्त नियम हैं जिनका हमें पालन करना होता है, जिससे वाक्यों की शुद्धि होती है, उन्हें ही सूत्र कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अष्टाध्यायी में कितने सूत्र हैं? तो दोस्तों, अष्टाध्यायी में कुल तीन हजार नौ सौ अस्सी सूत्र हैं। ध्यान दीजिएगा, तीन हजार नौ सौ अस्सी सूत्र हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अष्टाध्यायी में क्या है? तो इसका जवाब है दोस्तों, अष्टाध्यायी में संपूर्ण शब्द विज्ञान है, अर्थात शब्दों से संबंधित विज्ञान को अष्टाध्यायी में संकलित किया गया है। यह पाणिनि द्वारा रचित है अष्टाध्यायी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अष्टाध्यायी सूत्रों को पढ़ने से क्या होगा? इसका जवाब है, अष्टाध्यायी सूत्रों को पढ़ने से शब्द विज्ञान का बोध होगा और संस्कृत भाषा बोलने और उसका अर्थ समझने में आपको परेशानी नहीं होगी, आपके वाक्यों में शुद्धता आएगी। अष्टाध्यायी पढ़ने के यही प्रमुख लाभ। अगला प्रश्न है दोस्तों, अष्टाध्यायी सूत्रों में कौन सा विज्ञान है?
सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अष्टाध्यायी महर्षि पाणिनि द्वारा विरचित है। अष्टाध्यायी का ये मूल सूत्र है आ ई उ ण ऋ ल क ए ओ एन ए औच ह य व र ट ल ण ङ म ङ ण न म झ भ ध ढ ध श ज भ। तो दोस्तों, ये सूत्र जो माहेश्वर सूत्र है, शंकर जी के डमरू से निकले हुए, ऐसा माना जाता है कि पाणिनि की तपस्या से प्रसन्न होकर महादेव ने अपना डमरू चौदह बार बजाया। तो उस डमरू से निकली हुई जो ध्वनियाँ थीं, महर्षि पाणिनि ने उनका संकलन किया। इस सूत्र में आपके सभी वर्ण आ जाते हैं। इनको आगे पीछे एक दूसरे के साथ कब, कहाँ और कैसे जोड़ना है, इसी का विज्ञान आपको इन तीन हजार नौ सौ अस्सी सूत्रों में मिलेगा जो महर्षि पाणिनि द्वारा रचित है। अब अगला क्वेश्चन है जो व्याकरण का दूसरा भाग है, महाभाष्य। महाभाष्य क्या है? इसका उत्तर है, महाभाष्य पाणिनि मुनि की अष्टाध्यायी के तीन हजार नौ सौ अस्सी सूत्रों का भाष्य है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अष्टाध्यायी की रचना किसने की? मैं आपको बता चुका हूँ, अष्टाध्यायी की रचना महर्षि पाणिनि ने की है, जिसमें चौदह माहेश्वर सूत्र तथा बयालीस प्रत्याहारों के संबंध में संपूर्ण जानकारी है। अगला प्रश्न है, महाभाष्य की रचना किसने की? तो दोस्तों, महाभाष्य की रचना महर्षि पतंजलि ने की, लेकिन ये पतंजलि मुनि योग शास्त्र की रचना करने वाले पतंजलि मुनि से अलग हैं, दोनों एक ही नहीं हैं। आप ध्यान दीजिएगा, अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि योग शास्त्र वाले पतंजलि और महाभाष्य वाले पतंजलि एक ही हैं, लेकिन नहीं दोस्तों, दोनों अलग-अलग हैं। योग शास्त्र महर्षि पतंजलि वो दर्शन वाले हैं और ये व्याकरण वाले हैं। योग शास्त्र वाले पतंजलि को आप अलग जानिए और ये पतंजलि मुनि को आप अलग जानेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, व्याकरण को पढ़ने के क्या लाभ हैं? तो व्याकरण को पढ़ने के लाभ मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहला जो लाभ है वह है, व्याकरण पढ़ने वाले मनुष्य का शब्दकोश करोड़ों अरबों का हो जाता है, क्योंकि वह असंख्य शब्द अपने आप बना सकता है। तो सबसे पहले व्याकरण का जो लाभ है वह है कि शब्दों पर आपकी बहुत अच्छी पकड़ हो जाएगी, आपको शब्द विज्ञान का ज्ञान हो जाएगा। दूसरा लाभ है, व्याकरण पढ़ा हुआ मनुष्य वेद और सभी शास्त्रों का शुद्ध अर्थ करने में समर्थ हो जाता है।
तीसरा, व्याकरण पढ़ा हुआ मनुष्य शब्द ज्ञान से परिपूर्ण हो जाता है। और चौथा, वह लौकिक और वैदिक दोनों शब्दों के अर्थ को जानने में समर्थ हो जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वेदों का स्पष्ट और शुद्ध अर्थ किससे होता है? तो इसका जवाब है, वेदों का शुद्ध और स्पष्ट अर्थ केवल पाणिनीय व्याकरण से ही होता है, कौमुदी या सारस्वत जैसे अवैदिक व्याकरण से नहीं। तो व्याकरण वेदों का शुद्ध स्पष्ट अर्थ आपको पाणिनीय व्याकरण में ही मिल पाएगा। अगला प्रश्न है, व्याकरण को पढ़ने में कितना समय लगता है? तो व्याकरण को पढ़ने के लिए तीन से लेकर चार वर्ष तक का समय लग सकता है, क्योंकि डेढ़ वर्ष में अष्टाध्यायी और डेढ़ वर्ष में महाभाष्य आपको पढ़ने में इतने टाइम लग जाएंगे। ये मैं जॉन जनरल आपको बता रहा हूँ, जनरली आप अपनी बौद्धिक क्षमता के अनुसार इसे जल्दी भी पढ़ सकते हैं। व्याकरण कहाँ पर पढ़ाया जाता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, प्रमुखतः पाणिनि और पतंजलि मुनियों का ये व्याकरण आर्य समाज के गुरुकुलों में या काशी के कुछ स्थानों में पढ़ाया जाता है। इसके लिए अलग-अलग पाणिनि और पतंजलि मुनियों के अलग-अलग समाज और अलग-अलग गुरुकुल बनाए गए हैं जहाँ पर व्याकरण की शिक्षा दी जाती है। काशी विद्यापीठ में, काशी में कई संस्थान हैं जहाँ पर व्याकरण की शिक्षा दी जाती है। संस्कृत व्याकरण में महत्वपूर्ण संस्थान के द्वारा संस्कृत व्याकरण को लोगों तक जानकारी पहुंचाई जाती है। अगला प्रश्न है, संस्कृत व्याकरण की क्या विशेषता है? तो इसका जवाब है, ये व्याकरण पूरी पृथ्वी पर मानव मस्तिष्क की अब तक की सर्वश्रेष्ठ रचना है और ये व्याकरण के नियमों में किंचित मात्र भी परिवर्तन नहीं हुआ है। करोड़ों वर्षों से जैसा था आज भी वैसा ही है। बाकी भाषाओं के व्याकरण भ्रष्ट हैं और बदलते रहते हैं, केवल संस्कृत व्याकरण में ही शब्दों के सूक्ष्म रहस्यों को खोलने की क्षमता। इस तरह दोस्तों ये व्याकरण संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो मैंने आपके सामने रखे। आप अगर अभी नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम आगे भी वीडियो में बताते रहेंगे और अगला जो वीडियो आएगा हमारा संस्कृत साहित्य को लेकर के उनके कुछ महत्वपूर्ण पक्ष पर मैं वीडियो बनाऊंगा, जिससे आप सभी को संस्कृत साहित्य में आने वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं उनकी जानकारी हो सके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमें कमेंट करके बताएं, ज़रूर बताएंगे दोस्तों।
हम आपके कमेंट का इंतज़ार करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। हम मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, तरुणमय हो।